नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। आज की बड़ी खबरें और मुख्य समाचार लेकर आए हैं इस वीडियो में, जहां दोस्तों एक एक करके हर वो बड़ी खबर आप तक पहुंचाएंगे जो मुख्य समाचार में शामिल हैं। तो आप भी वीडियो में हमारे साथ लगातार बने रहिएगा। वहीं अगर आप भी मानते हैं कि इंडिया गठबंधन 2024 के आम चुनाव में जीतेगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा बी सपोर्ट इंडिया। पहली बड़ी खबर निकल के आ रही है। दुर्गा पूजा से पहले ट्रेन में हजारों लोगों को लेकर दिल्ली पहुंच रही हैं सीएम ममता बनर्जी। जी हां दोस्तों, इस समय की बिग ब्रेकिंग न्यूज़। पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी की पार्टी टीएमसी देश की राजधानी नई दिल्ली में एक बड़ा प्रदर्शन करने जा रही है। इस प्रदर्शन के लिए टीएमसी एक ट्रेन भरकर प्रदर्शनकारियों को दिल्ली लेकर आ रही है। इन प्रदर्शनकारियों में टीएमसी के सभी सांसद, विधायक, पंचायत प्रधान और पंचायत मेंबर शामिल हैं। दुर्गा पूजा से दो हफ्ते पहले होने जा रहा टीएमसी का यह प्रदर्शन दो दिनों तक चलने की उम्मीद है और इसका लाइव टेलीकास्ट किया जाएगा पश्चिम बंगाल में। दोस्तों, टीएमसी द्वारा इस प्रदर्शन को फाइट फॉर जस्टिस नाम दिया गया है। मोदी सरकार के खिलाफ टीएमसी द्वारा किए जाने वाले इस प्रदर्शन का मकसद केंद्र द्वारा पश्चिम बंगाल को उसके हिस्से की बकाया राशि से वंचित करना बताया जा रहा है। अपने इस प्रदर्शन के लिए टीएमसी द्वारा दिल्ली चलो का नारा दिया गया है। यह वही नारा है जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने कभी आईएनए को दिया था। यहाँ पर ये बिग ब्रेकिंग न्यूज़ निकल के आई है, देख सकते हैं दिल्ली में होगा एक बड़ा प्रदर्शन। टीएमसी पार्टी ने तैयारी पूरी कर ली है। सीएम ममता बनर्जी के साथ ही उनके भतीजे अभिषेक बनर्जी भी दिल्ली में प्रदर्शन का हिस्सा बनेंगे। अगली खबर की तरफ चलते हैं। यूपी में congress होने वाली है और भी ज़्यादा मजबूत, मिल चुके हैं इस बात के संकेत। जी हां, यूपी से बड़ी खबर है। इमरान मसूद बोले मुसलमानों के लिए congress ही एकमात्र विकल्प है, पार्टी में शामिल होने के दिए संकेत। दिन पर दिन congress पार्टी मजबूत होती जा रही है। इसी क्रम में सहारनपुर के पूर्व विधायक इमरान मसूद ने बड़ी बात कही। कहा कि अब मुसलमानों को एकजुट होकर congress पार्टी का समर्थन करना चाहिए। मुसलमानों के लिए congress ही एकमात्र विकल्प है। उन्होंने कहा कि मुसलमान, दलित और ब्राह्मण congress के परंपरागत मतदाता रहे हैं। यदि मुसलमान congress में वापस लौट आए तो ब्राह्मण, दलित और अन्य पिछड़ा वर्ग भी congress पार्टी के साथ वापस लौट आएंगे। अब देश में बदलाव का दौर है और 2024 के चुनाव में बदलाव होना तय है। हालांकि अभी तक इमरान मसूद शामिल नहीं हुए हैं congress पार्टी में, लेकिन उन्होंने congress में शामिल होने के संकेत दिए हैं। इसी के साथ अगली खबर की तरफ चलते हैं।
राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बाद महिला आरक्षण विधेयक अब बना कानून। जी हां दोस्तों, फिलहाल लागू होने में लगेंगे 10 साल से ज़्यादा का समय। महिला आरक्षण विधेयक अब कानून बन चुका है। उपराष्ट्रपति के बाद अब यहां पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने भी इस पर हस्ताक्षर कर दिए हैं। उनके हस्ताक्षर के बाद सरकार ने इस कानून का गजट नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। ऐसे में यहाँ पर एक बात है दोस्तों कि यहाँ पर महिला आरक्षण नई जनगणना और सीटों के परिसीमन के बाद ही लागू होगा। यहाँ स्थिति साफ है कि आगामी लोकसभा चुनाव में यह लागू नहीं हो पाएगा। माना जा रहा है कि दो हज़ार उनतीस के लोकसभा चुनाव में यहाँ पर इसके लागू होने की उम्मीद है, लेकिन उसमें भी समय लग सकता है। सरकार ने स्पष्ट नहीं किया है। बहुत से प्रावधान इसमें दोस्तों हैं जिनके चलते इस कानून को लागू करने में देर हो सकती है। बड़ी खबर निकल के आई, अगली खबर की तरफ चलते हैं। बीजेपी से हाथ मिलाना जेडीएस को पड़ रहा है भारी, सौ से अधिक नेताओं ने पार्टी से दिया इस्तीफा। कर्नाटक में बीजेपी के साथ गठबंधन करना एचडी देवगौड़ा की पार्टी जेडीएस के लिए भारी साबित हो रहा है। अब तक सैकड़ों नेता और पार्टी कार्यकर्ता यहां पर इनका साथ छोड़ चुके हैं। इनमें से अधिकांश अल्पसंख्यक समुदाय से आते हैं। मैसूर शहर के नरसिम्हा राजा विधानसभा क्षेत्र के अब्दुल खादर सहित सौ से अधिक पदाधिकारियों ने जेडीएस से इस्तीफा दिया है। जेडीएस के सिंबल पर विधानसभा चुनाव लड़ने वाले खादर ने कहा कि भाजपा और आरएसएस पूरे देश में मुस्लिम समुदाय को निशाना बना रही हैं, नफरत की राजनीति कर रही हैं, वे मुस्लिम समुदाय को परेशान कर रहे हैं। भाजपा नेता खुले तौर पर कहते हैं कि वे नहीं चाहते हैं मुस्लिम वोट दे। ऐसे में हम सभी इस बात से दुखी हैं कि जेडीएस कर्नाटक में बीजेपी के साथ गठबंधन में है। इससे पहले जेडीएस के वरिष्ठ नेता और प्रदेश उपाध्यक्ष सैयद सफीउल्लाह ने भी पार्टी से इस्तीफा दिया था, जिसके बाद यह क्रम लगातार जारी है। जेडीएस के लिए यह गठबंधन काफी महंगा साबित हो रहा है। इसी के साथ एक और बड़ी खबर निकल के आ रही है। राहुल_गाँधी की लोकप्रियता दिन पर दिन बढ़ती जा रही है। आम जनता के बीच लगातार अपनी पहुंच बना रहे हैं, उनकी समस्याओं को सुन रहे हैं। वहीं दोस्तों अब मध्य प्रदेश में congress की जीत का संकल्प लेकर राहुल_गाँधी पहुंच चुके हैं। वहां पर एक जनसभा को संबोधित करेंगे। जी हां दोस्तों, बीजेपी को सत्ता से बेदखल करने के लिए राहुल ने एंट्री कर दी है मध्य प्रदेश में। congress के पूर्व अध्यक्ष राहुल_गाँधी और प्रदेश congress अध्यक्ष कमलनाथ दोस्तों शाजापुर जिले की विधानसभा के यहां पर जन आक्रोश रैली में शामिल होकर जनसभा को संबोधित करेंगे। दोस्तों ये रैली बीजेपी की जन आशीर्वाद यात्रा के विरोध में निकाली जा रही है, क्योंकि जनता आक्रोशित है, बीजेपी के शासनकाल से भ्रष्टाचार से परेशान है, इसीलिए congress ने इसे जन आक्रोश यात्रा नाम दिया है। अब यहां पर राहुल_गाँधी भी इस यात्रा का हिस्सा बनेंगे। इसी के साथ एक और खबर आ रही है।
बेहद बड़ी खबर, एक राष्ट्र एक चुनाव फिलहाल अभी नहीं, निर्वाचन आयोग ने विधि आयोग से कहा हमें समय चाहिए। दोस्तों, एक राष्ट्र एक चुनाव पर यहाँ पर सरकार का मन था कि 2024 में ही यहाँ पर चुनाव टाल दिए जाए पांच राज्यों के विधानसभा के और उन्हें लोकसभा चुनाव के साथ कराया जाए, लेकिन अब ऐसा होता हुआ नहीं दिख रहा है। दरअसल विधि आयोग ने स्पष्ट किया है कि इसमें कुछ संवैधानिक संशोधन करने होंगे, जिसके बाद ही यह संभव हो पाएगा। फिलहाल इसके लिए समय चाहिए। दरअसल चुनाव आयोग ने विधि आयोग से कहा कि लोकसभा और राज्य विधानसभाओं के लिए एक साथ चुनाव कराने में कुछ समय लगेगा, तैयारी करनी होगी। दूसरी तरफ विधि आयोग ने भी सरकार को बताया है यहाँ पर दो हज़ार उनतीस से पहले एक साथ एक राष्ट्र चुनाव कराना संभव नहीं हो पाएगा। दोस्तों, विधि आयोग एक साथ चुनाव पर एक रिपोर्ट पर चुनाव निकाय, सरकारी विभागों और अन्य हितधारकों के साथ परामर्श कर रहा है। ये बड़ी खबर निकल के आई है दोस्तों, देख सकते हैं चुनाव आयोग ने भी हाथ खड़े कर दिए हैं और विधि आयोग ने भी सरकार को बता दिया है कि इसमें समय लगेगा और दो हज़ार उनतीस से पहले यह संभव नहीं हो पाएगा। बिधूड़ी दानिश विवाद की जांच करेगी पंद्रह सदस्यों की कमेटी। जी हां दोस्तों, एक तरफ बिधूड़ी पर कार्रवाई के बजाय यहां पर उन्हें राजस्थान का चुनाव प्रभारी नियुक्त कर दिया गया है। दोस्तों, आपको बताते चलें, अभी तक कयास लग रहे थे कि बीजेपी बिधूड़ी को लेकर यहां पर कोई सख्त एक्शन लेगी, लेकिन उन्हें राजस्थान में लोकसभा प्रभारी नियुक्त किया गया है, जिसके बाद विपक्षी दल हमलावर हुए थे। वहीं इसी बीच अब खबर निकल के आई कि बीजेपी सांसद रमेश बिधूड़ी और बसपा सांसद दानिश अली के मामले की जांच अब संसद की विशेषाधिकार समिति करेगी। लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने इस मामले को विशेषाधिकार समिति के पास भेज दिया है, जब विपक्ष का भारी दबाव बढ़ा तब। दानिश अली ने यहां पर सीधे तौर पर स्पीकर को चिट्ठी लिखकर कानूनी कार्रवाई की मांग की थी, जिसके बाद विपक्षी दलों का साथ भी यहां पर दानिश को मिला था। वहीं अब दोस्तों यहां पर विशेषाधिकार समिति करेगी, जिसमें पंद्रह सदस्य शामिल हैं और ये कमेटी ही इस पूरे मामले को देखेगी और फैसला देगी। यहाँ पर ये बड़ी खबर निकल के आई है। इसी के साथ एक और ब्रेकिंग न्यूज आ रही है। मध्य प्रदेश में बीजेपी की हालत एकदम से खस्ता है। इसकी अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि बीजेपी अब केंद्रीय मंत्रियों सहित सांसदों को भी विधायकी का टिकट दे रही है। इसी क्रम में नया नाम है दोस्तों ज्योतिरादित्य सिंधिया का। जी हाँ दोस्तों, इन्हें विधायकी का टिकट मिल सकता है। संभावित है कि तीसरी लिस्ट में इनका नाम भी शामिल होगा। यह दावा सूत्रों ने किया है। मध्य प्रदेश में तीसरी लिस्ट में भी कुछ और सांसदों के नाम आ सकते हैं। तीसरी लिस्ट आने से पहले ही कुछ और नामों पर चर्चा शुरू हो गई है, जिनमें दोस्तों ज्योतिरादित्य सिंधिया का नाम भी सबसे ऊपर है। ये आज की बड़ी खबरें और मुख्य समाचार थे जो आप सभी तक पहुंचाए हैं। वीडियो पसंद आया हो अगर आपको तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा वीडियो अपने दोस्तों के साथ भी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।